हेलो नमस्कार मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि दिश्टी का पास की तो पूजाए कि इसमें कौन-कौन सी सावदा ने रखे जिससे की विज़गां कॉन सो परतिस्थ तक हो जिससे की हमें कम खर्च वक्तम समय में जादा से जादा फसल गी पैदावार प्राप्त हो जिससे की हमें एक अच्छिझ इनकम प्र ज़रूर देखे ताक कि आपको खित्ती से जुड़ी से ज़ ard करी प्राप्त वह अगर आप चैनल पर नई हो तो वीडियो को लाइक सेर बड़ी चैनल को सबस्क्राइब । जरूर करना थाकि आन्य खिसानों को खित्ति से जुड़ी से ज़ुड़ी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह देशी कपास के किसमे 15 अपरे से सुरू होती है विजाई अर्याना में मुख्ध कपास के तीन तरह की भी इसकिसानों की तरफ से प्रियूब किये जाती है जिसमें नर्मा बिट्टी कोटन तथा देशी कपास सामील है कपास के सभी पीज़ों की बजाई अपरेल से शुरू हो जाती है जो पूरे महिने में रहती है देशिक पास लगाने वाले किसानों को रियाना सिकार परतियें कड़ 3000 रोपे की विट्या मदद देती है इस मदद को प्राप करने के लिए इराज्य के ऐसे किसानों को मेरी फिसल मेरा ब्योरा पूर्टल पर रेजिस्ट्रेशन कराना होता है तो रेजिस्ट्रेशन के प्रक्रिया 25 जनुरी से सुरू होती है और 35 मही तक रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं जानकारी के मताबिक किसानों की तरफ से उन्दान के लिए कियाना के किसान थोड़ी नमकिन वा कमजोर भूम में सबलता पुरुक उगा रहे हैं दान की तुलना में इसमें लागत कम रहती है जबकि बजार में इसका बाउ दान से अधिक करता है ऐसे में किसान कपास की तरफ अधिकास अक्सित हुए है लेकिन वित्ते कई वर्सों में उत्तरबाट में होने वाली कपास की फसल पर गुलाब भी सुझडी लग जा रही है जिसमें कपास की प्सल खराब हो जा रहे है जिसको देखते हुआ वीतिक कुछ समय से विखे से लिष्टे इसे टेक्नोलोजी पुर्णारीयी पर जोर द दे रही है वहीं ही सी भी चरिया आज हम बात करते हैं देशिक पास की वरायटी की ये के आर एक्सोग्यारा वरायटी सकती वर्थक आईबरेड़ सिस प्राइवेट लिम्टेट के दवारा बनाया गया है इस किसम का वद्धा फिलावदार होता है इसमें 22-23 फल दारक्सकाय होती है इसमें टिंडे का वजन 2-3 ग्राम तक होता है सदानता इसमें 3-4 ताड़ियां होती है इसके पकने के वद्धी 160-170 दिन होती है यह कम समय में पकने वाली किसम है अधिक जान करें तो आप संपर करें 0-162-6563 सक्ति वर्थक आईबराड शिट्स प्राइवेट लिम्टेट तिलक पजार इंसार के आर 111 बार सरकार द्वारा नोटिपाइड किसम है अखिल बारतिया समनित के पास सुदात प्रियोजनास प्रिक्शनों के अनुशार के आर 111 ने उत्तर बारत में AH1 के तुलना में अधिक थता अरियाना में AH1 से अधिक CC1CR से अधिक थता राजस्तानी में राज DH9 से अधिक पैद कलीवा फूल बनने से पहले के वस्ता बुक्की में सुंडिया परवावी रहती है जो बुक्की को खाती रहती है जिनके और किसान का द्यानी नहीं जाता है उसमा दिस्टिक पास में पोद्दो पर फूल दिखाई नहीं देती है ये सुंडिया फूल और फूलों को खाती र यह भी सोचता की बर्षानत आएगी तो ही सप्रे करूआ अन्ता किसान भाई बर्षानत आने या पानी लगाने का इंतिजार नहा करें ट्रेसर के पहले जटकाओं के बाद 70 mm ट्रेसर या 1500 ग्राम टाकुमी पत्ती एंकड का सप्रे 10 से 15 दिन के अंतराल पर दुराते रहे पुसर पवस्ता में NPK 1919 के गोल था 50 mm लिटर पलाइनो फिक्स का पत्ती एंकड चिटकाओं अपसे दोराई जब फल या टिंडे बने आरम हो जाए तो उसमें 13.045 के सप्रे को कम से कम दो बार दोराई जिससे फलों को अधिक खुराक मिल सके इससे आपकी पैदावार ज़्यादा होगी कर्पिया द्यान दे कि किसान भाई दवा का चिटकाओं करते समय यह सुनिस्चित कर ले कि टैंक या टंक की से ग्यों के पसल में टूपोर्डी दवाय का प्रियोग ने किया गया हो आज हम बात करते देस्सी कपास की विजाए के लिए उप्यूकत समय नंबर दो खेत का सुनाओ नंबर तीन मिट्टे की जांच नंबर चार पाने की जांच नंबर पांच बूमी नंबर चै जलवायू नंबर साथ खेत की त्यारी नंबर आठ फसल पत्ति या फसल चकर नंबर 9, बीज का सुनाव, बीज यूननत किश में बीज का उपचार बीज की मातरा नंबर 10, बिजाई या फसल की बुआई नंबर 11, फसल की बुआई, सिचित था ऐसी छेतरों में नंबर 12, खरपतवार की रोपताम नंबर 13, 30 दिन बाद सिचाई नंबर 14, 30 दिन बाद निराई या गुडाई नंबर 16, 30 दिन बाद सिचाई या फिर वर्षा नंबर 15, जलगा प्रपंदन नंबर 16, केटवा रोगा प्रपंदन नंबर 17, सप्रे, एंटी कलोराइड, मौनू, आसाटाप फंगस के लिए कॉप प्रोक्सी कलोराइड, इतियादी, फ़ल फुलों के बढ़वार के लिए टोनिक का प्रियोग नंबर 1, प्लैनोफिक्स, नंबर 2, कल्टार नंबर 17, फसल में खाद का उप्योग फिर चुनाई, फिर बंदारण यह मुख्य स्टैप है, जो देशी कवास की फसल में उप्योग की जाते हैं अब हम बात करते हैं, देशी कवास की पुरियोग्यानिक हित्ती के बारे में नमबर एक उप्यॉकुत्समय दसी कपास की बिजाय का उप्युकुत्समय आपरेल वा मही मिनना होता है पज़ार में कपास की बहुत सी अप्लब्ध होते हैं अपरेल महीने के विजाय के लिए हमां। तिव्र Этот व्राइटी हई पंद्रह मई के बाद तेक्षी कंपास के लिए 65 वरायक का ही चुनाओ क्रें स्वीक के लिए अगर पहले उस canyon के सर्षू की विज्ञायू की थी तो सर्षू के फनों को रोटावैटर की साथ से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्षू के फन तरता जाएपने अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए फिर आप हैलों की सब्सक्राइब कर दना में एक दो बार अच्छी तरह शुताइए कर दे फिर अब लेजरर लेवलर की साथा से खेट को समतल कर दे हैं ताकि खेट कमें चाहिए अब हम बात करते हैं देशिक पपास की खेते के लिए मिट्टे की जांस सबसे पहले अपने खेत की मिट्टे की जांस करवा ले जिससे हमें यापता चल जाता की मिट्टे में किन किन पोसकत्तों की कमी है और खेत की मिट्टे किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन-कौन शिपस ले उगाई जा सकती है जैसे गहूं, चना, अरहर, सरसों, राया, बरसीन, गना, अलू, मक्का, बाजरा कपास, त्यादी मिट्टे की जांसे में यहा पता चल जाता कि इसका प्याचमान कितना है देस्सकमास की बजाई फासपोर्स बिजाई की समय के समय पौरे, अगर फासपोर्स बिजाई पर नहीं डाल ले गई है, तो बोकी पर पौर beet, बोकी का मतलब फूल आने पर पौरि, आदी नाईट्रोजन बोकी की समय पंदाड़े से साथ दिन पसेर्स नाइट्रोजन फूल निकलते सिमा कतारों में दो नोर डाली अगर ग्यों के बाद के पास ले रहे तो बुक की के सिमा डाली जाने वाली नाइट्रोजन बिजाई पर पूरी अब हम बात करते हैं पानी की जानस की अगर आप फसल की विजाई के लिए नैरी पानी का इस्तिमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें 20 गांकुर्ण 100% तक हो जाता है अगर आप वर्षा पीज द्वाइब करते हें अगर आप विज में पानी की जांज कर लिए अगर तेवल का पनी पनी पीज पीज अले ग gabasic प्युद्वीज में ये समस्या हो सकता है अगर पानी का फैख यार से कम है और इसमीं सभी परकार कीlvania तो लोकं के लिए अच्छा है और इसमें 20 हूं कूर्ण 100 परसे less time तक हो जाता है अगर पांः पाझ का पीपी में एक जार से जादा है तो इसमें 20 सी काूर्ण से तर那就 नहीं हो पाता है इससे हमारा नुक्सान अजाता है इसलिए पानी कराना भी पहुत जरूरी है कि पास के ख़ित्टि के लिए भूमी का चुनाओ कि ख़ित्टि के लिए अच्छी जल्दारण और जल्निकास समतावाली भूमी होनी चाहिए जिन शेटरों में वर्सा यह कम होती है, वहां इसकी ख़ित्टि अधिक जल्दारण वारी समतावाली मट्यार भूमी में की जाती है जहां सिचाएगी सुवीद्दाएं उपलव दो वहाँ बलूई वाँ बलूई दो मट्य में इसकी खेती की जा सकती है यह अलकी अमलिय है यह उम सारी भूमी में उगाई जा सकती है इसके लिए उप्यूकत पीयच मान 5.5 से 6 है अलांकि इसकी खेती 8.5 पीयच मान तक वाली भूमी में अच्छी तरह शेक की जा सकती है कपास की खेती के लिए मोसम वै जलवायू यदि परियापत सिचाई सुविदा उपलब्द हो तो कपास की पसल को मई माह में ही लगा जा सकता है सिचाई की प्रियापत उपलफदा ना होने पर मान शूँग की उप्योकत वर्षा होती है इसकी पफशल के लिए आदरस जलवायू काउन आप सकता है फशल के उगने के लिए कम से कम 16 डेकरी सेंटिगृत और अंगुरुन के लिए आदरस तामान 32-24 डिगरी सेंटीरेट होना हुँचीत है इसके बढ़वार के लिए 21-27 डिगरी तामान होना चीए फल लगते समय दिन का तामान 25-30 डिगरी सेंटीरेट और राते ठंडी होनी चीए कपास के लिए कम से कम 50 डिगरी सेंटीरेटर से अदिक वरसागा होना आविशेक है 125 स्थेंटीरेटर से अधिक वर्शागा होना कपास के लिए और रखोता है कपास की बात मकप वह देलिए मुक्स स साय दारित होतीं इन्जरों में ख्यटरेट 2-2 रृच कहर कर चीए कपास का खेत त्यार करते हैं मैं इस बात का जहां रखना चीएगी खेत पूर्णत्या समतलों ताकि मिट्टे की जल दानवा जल निकासमता दोनी अच्छी हो यह दिखेतों में करपतवार की ज्यादा समस्या नहो तो बिना जुताई या नियुन्तम जुताई से भी कपास की जा सकती है दिख्षणिवाय मद्यमार में कपास वर्षाधारित काली भूमी में उगाई जाती है इन छेतरों में खेत त्यार करने के लिए गयरी जुताई मिट्टी पलटने वाले हल्ची रवी फसल की कटाई के बात करने चीए जिसमें पतवार नश्ट हो जाते हो वर्ष पूर्ड की खात का इस्तियमाल करते हो तो आठ से दस रोली एक अंकट के लिए प्रियापद रहती है या कात मिट्टी में अच्छी तरह मिलाकर जमीन को संदल कर दे अब हम बात करते हैं फसल पति या फसल चकर फसल चकर एक ऐसे प्रनाली है जिसमें फसल को इसक्रम में बवा जाता जिसे की मर्दा के उरुकता सकती बने रही एक सपल उत्पादन के लिए उत्तियाई प्रमुक कारकों में से एक फसल चकर एक मत्तो पूर्ण स्तान रखता ह फसल चकर अपनाने का मुक्षे देकल पराकतिक साधनों का उत्वयोकत करके उसमें अधीक फसल उत्पादन करना होता है। किशी भी खेद में फसल को अदल बदल कर बोना एरफेर कर बोना फसल चकर कहलाता है। ऐसा करना से मर्दा की उरुकता सक्ति बनी रहती है और पैदावार भी बहुत अच्छी होती है किसी भी खेत में एक निश्चित समय में उसकी मर्दा की उरुकता सक्ति को बनाए रखने जाने वाली फसलों के करम को फसल चक्र करते है किस चेतर की भूमी जलवाई यून अत्त बवरिकों के दार पर विविन फसल चकर अपनाए जाते हैं, एक अच्चे फसल चकर को अपना करें, एक इस फसल चकर को इसे अपना सकता है, फसल चक्करों के संक्या तीन होती है एक वर्षिय फसल चक्कर जैसे मक्का के बात गये हूँ दो वर्षिय फसल चक्कर जुवार बरसीन दान मक्का इसके तरिक्त फसलों के चक्करों के दारपत फसल चक्कर को वर्गिकत किया गया है प्रविक की फसल में अपनाय जाने वाले फसल चक्र, ख्रेब की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल चक्र और जैद की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल चक्र फसल चक्र के सिधान्त उतले जडड़े वाली फसलों के बाद गेरी जड़ वाली फसलों को उगाना चीए, देख खाद के आउसकते वाली फसलों के बाद कम खाद के आउसकते वाली फसलों को उगाना चीए, फलीदार फसलों के बाद एफलीदार फसलों को उगाना चीए, कर्शी सहसादनों का प्र बावी चहतरों में आजणित पुरिष दिता का समर्ण वू Patrolा प्रुष प्रसल चालते से एक ऍूर्ण समय में हुनेवान पादम होना लिए centr your जाने थे उनके आउच्शक भी जका थ Мы कर Capital सी अाधिका उंच्थीत समय कर प्रियों जा पूर्गी शिता था निच्चे की सकता तो का फसल चक्र द्वारा उंची तेजी से आउससुन होता है एक फसल चक्र को अपनाने से मर्दा सरक्षम में कमी आती है क्योंकि पूर्चक्र में आचा दधन फसलों को समिलिद किया जाता है कर्षकों को वर्ष बर कर्या करने का आफसर मिलता है फसल चक्कर के लाब मर्दा की उरुकता सक्ति में वर्द्य होती है मर्दा के बहुतिक रसाइनिक तदाजविक गुणों में सुधार होता है सगन फसल चकर को अपनाने से भूमी में जुआंस पदात की मातरा में वर्द्य होती है उन्चित फसल चकर को अपनाने से भूमी में पनपने वाले विविन बिमारियों के परवाव में कमी आती है फसल चक्र बनाने से किटो थदा खर्पतवारों पर भी नियंतरन होता है अब हम बात करते हैं देशिक पास के लिए बीज का चुनाओ बीज की किसम या वराइटी या बीज का उप्चार बीज की मातरा हमें अपने खेट में फसल की बिजाई करते हैं ऐसे बीज का चुनाओ करते हैं जो की अपने चेत्तर और एरिया के हिसाब से ठीक हो बीज का सुनाव में मिट्टी समय पानी के उनुसार ही करना होता है क्योंकि दोमट मिट्टी के लिए लग रेतली जमीन के लिए अलग अलग वराइटी मार्केट में उपलपद होती है कि पीज की वरायटी वं एक एसी वरायटी का सुनाओ करते हैं जो एमारे सितर्वाइप जमीन वा पाने मज़ादा उतौतं देती है Jestंग कें कंपनी के व confinement ओख सुनाओ ना मैं था जो कंपनी सरकारेद्वारार रिजेश्ट्ट ढड़ो जैसे राचिikes UC जोशी सकती वर्दक बीज खृद्ध समय में बीज का पक्का वश्य लेना चीए जिसे की बीज की डुप्लिकेट होने के चांज कम होते हैं और एक अच्छा ओरिजिनल बीज हमें अच्छा उत्पादन देता हैं अब हम बात करते हैं बीज की उपचार की हम बीमारी की रोकता की दोई होना चाहर करता है फिर हम इसको link in आगे की बीज की मातर हम देशिक बास की बीज लिए एक अंकड में दो पाकट की विज suspect करते हैं वह संकक क्स्वों कि वार्याटियों में हम यहे दो पक्षट की विज्णाई करते हैं अगर हम दशिकभास की दशी वराइट दूर विज्ञाई करते हैं तो हम एक अंकरड में इलगबग 2-3 कीलो कि विज्ञाई करते हैं लग बग सभी संकर किसमों का ही अप्योंग करते हैं क्योंकि संकर किसमें जदा उत्वादन देती है जैसे कि pozi Grill देशिक पास की ע staan किसमें q108 किसमें TVs 277 रड़ीhole 230- 324 HD 432 वसंकर किसमे ए ए ए ए एच वन ए ए ए एच बतीस वाक के आर चौन सटी यह देशिक पास की उनत किसमे हैं जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है HD 324 इस देशिक पास की किसम के पुद्दे लारंगे पत्ते का मद्यम और रंग लाल होता है इस किसम के फूल गुलाबी रंगे फूलों के अंदर गैरे लारंगे दबेयों प्राकन पिले रंगे होते हैं इसके पुद्दे में 3-4 मजबूत वानस्प्तिक सखाय होती है उसद अधिक पैदावार 9-10 कुंटल परतियंकड है इसके रेस्चे के उससे दलंबाई 15-16 मिल्यमेटर और रुवी का पतिसत ब्याड़ी से है यह किसम पकने में 115-188 देन लेती है इसलिए कपास ग्यों फसल सकर के लिए प्यक्त है इदि इस किसम के वाई या विजाई 15 अप्र कि अगर आप मशीर के साइथा से खाथ कि वाई एक साथ कर सकते है में बीज की बीजाई इस सुबह या शाम के समया ही करनी चीए विजाई के समय में ल्ाइन से ल्ाइन की दूरी तीन टीन टुट वभाए बीज से बीज की दूरी एक फुट वभाए विज की गरहाई 8-10 cm बिजाई के समय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डुलना चीए वा इसके पूरपान से 6 cm जमिन की पर चट जानी चीए ताकि बीज गा जर्विनेशन अच्छी तरिक्के से होशके वा बीज गंकूर्ण सही तरिक्के से होशके फसल की वह इसी चित था ऐसे चित चेतरों में नहरी पानी से की जा सकती है वा ऐसे चित चेतरों में वर्षा के अदार पर इसकी बिजाई की जा सकती है खर्पतवार की रोक्ताम के लिए हमें विजाई के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही चिटकाओ करना चीए 500 mm द्वाई को 500 लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका चिटकाओ करना चीए इस से खर्पतवार वाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्थे के लिए निराई गुडाई हैं उसी चाई पहले निराई गुडाई उंकूर्ण के 20 से 25 दिन के बाद करने चीए यदि पसल में सिचाई की जूट पड़े तो अलकी सिचाई करने चीए इससे कीट वारू का असर कम रहता है वह यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिस ज़्यादा हो जाए तो हमें सिचाई की आउसकता कम पड़ती है जल परबंदन कपास की खेती में जल का परबंदन भी होना बहुत जूरूरी है क्योंकि अगर ज़्यादा वारिस हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चीए यह आप पंप की साइटा से कर सकते हो कपास की खेती के लिए खा दें उरक पास की उननत किसमों के अच्छा पैदावार के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 80-120 kg, फासपोर 44-60 kg, पुटास 20-30 kg, सलफर 25 kg देना चीज़, जब किसंकरवा बीटी किसम के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 150 kg, फासपोर 45 kg, पुटास 40 kg, वेवं सलफर 25 kg इन बरबर बागों में 30-90 दिन के अच्छा पर देना चीज़, फासपोर 45-60 दिन के बाद देना चीज़, वेवं अच्छी पैदावार के लिए अब हम बात करते हैं कपास की पसर में लगने वाले प्रमुक कीट, गुलाबी सुन्डी कपास की पसर के लिए कर कोई सबसे ब इसका प्रकौप हर साल होता है, प्रबंदन इसके नियंतर्ण के लिए कोरो मंडल के केट ना सकते फेंडाल, 50% इसी का चटकाव करें फेंडाल एक भू, आयामी केट ना सका है, यह केड़े पर लंबे समय तक नियंतर्ण रखता है, इसके लाव इसमें तेज देखी गंद ह होती है, जो वैसे केट को अंडा देने से रुपती है, चपैद मक्ही, यह केट देखने में पीले रंगा होता है, लेकिन इसका शरीर स्पैद मौम जैसे पाउडर से ढखा होता है, यह पूद देखी पत्तियों पे एक चिप पा तरल पदार छोड़ता है, यह उन पत्यों क पत्तियों का रस चुछता है परबंदन स्पेद मक्य किट परबंदन के लिए को रोम अंडल का फिनियों के प्रियों करें फिनियों में दो अनोकी किट नासुकों की जोड़ी है जो दो विविन का रहे से लूचिये काम कर सकते हैं इसके इलावा यह पाइट वरानिक प्रभा मादान उपलत कराता है इसके प्रती एंकड़ 400-500 mm की मातरागी जूर्थ पड़ती है अब हम बात करते हैं महू यह फेट किट की यह बहत कॉमल केट होता जो दिखने में मटमेले रोका होता है महू केट पास की पत्तियों को खुर्च कर उसका रस चुछ लेता है इसके किट करें तो आप डोक्टर की साथ तास के नुशार तेला कीट काड़े रंगा या किट पुद्धों की पत्तियों को खुच कर इसका रस पी जाता है इसके लिए बजार में बहुत सी केट ना सकता हुए या उपलवद है आप तेला कीट के लिए सप्राक करें राम अच्छ सरय देखने में पांस बुजाय कर और पीले रंगा होता है इसके केट के आगे पंकों पर एक काला दबा पाया जाता है जो कपास की शिचुएं वश्क अवस्ता में पत्यों का रस छुचता है जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है परबंद इसके के परबंद के लिखे लिए पूरे केदमे परतिया कट 10 पीले पर पंच लगाने चीए इसके अलाव 5 mm नीम तेल को 1 mm टेनोफाल या सेंडोविट को परति लेटर पानी के साथ गोल बनाकर अच्छटकाव करें मिली भग इस परजात्ती के कीट की मादा पंक वीन होती है वहीं इसका सरी शपेद पाउडर से डगा होता है अलागि इस कीट के सरीर पर काले रंगे पंक होते है तो खाओ तन्य फूल पूड़ी प्रणवर्थ तता गेंटों का रश्चु जाता है इसके बाद इस मिठा नंबर एक जिवान जुल्चा एम कुणिया दबा रोग नंबर दो मायरो थोसिस पत्ति दबा रोग नंबर तिन अल्टरनेट या पत्ति दबा रोग नंबर चार पोद अंगमारी रोग जुआन जुल्चा एम कुणिया दबा रोग या रोग नंबर नंबर दो मायरो थीश्यम पत्ति दबा रोग नंबर रोग नंबर बाद में बड़े बूरे दब्बे बन जाते हैं इसके बाद पत्तियां तोटकर निच्चे गिर जाती है इससे 25-30% उत्पादन में कमिया जाती है रोग थाम के लिए उनुश्य से दिखिटनास का ही प्रियोग करें अर्टरनेट या पत्ति दबा रोग मौसम में अतदिक नमी के काण पत्तियों पर अलके पूरे रंग के दब्बे बन जाते हैं जिसके काणा खर में पत्तियां तोटकर गिर जाती है ठंडे में मौसम में इस रोग उगरता दिक होती है इसके रोगताम के लिए नुश्य प्रामर्स के अनुशारी केटनास का प्रियोग करें। नम्बर चार पोद अंगमारी रोग यह रोग पुद्दे की मुशले जोड़ों को छोड़कर मूल तंतों को नुक्सान पुचाता है। जिसके कान पोदा मुझाता है। रोग थाम के लिए अनुशारी केटनास का ही प् आप बिमारी के अनुसार भी आप सपरे करसकते हो या फिर आप टाटा आसाटा पर साथ स्थ परसंट इसी का च्टकाओ करें अगर आप फंगस की दूए के लिए रोक थाम के लिए च्टकाओ करते हैं तो को प्रोइक सिंख्या को बढ़ाना चाहते हो तो परियोग करें जो खेट में प्रीश के इंवह बहुत भारिमातरा में जब दस्तिन करता है जिसे फूलो कि सुन के आप बंद हो जाता है वह इसे इत्पादन में भारी अब बात करते हैं उत्पादन की कपास की खित्टी से उत्पादन की चुनाई लग बग नुम्बर के पहले सब तक तक हो जाती है इसकी उत्पादन की बात करें तो अब प्रक्ति एक्टर 20 से 25 स्प्यूम्टल तक पादन हो जाता है वही बिट्टिक पिश्मों का अलग तक पादन होता है इसकी चुनाई कर लिजाती है और फिर इसका बंडान कर लिया जता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा और छे लिए रिए आपकता के निरा यह बिए है जाविए को एंडा शैर खालो परफिश्व परफिटार है मुझे डिया जाओ आपको जाने कर दोबले प्रक्ति आए हम महीं है जासे हुनादा बाटन कर दो अजुए जए लिए झाल झाल